मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA का यूट्यूब चैनल। दोस्तों देखिए, अगर आप लोगों को सफलता अर्जित करनी है उत्तर प्रदेश की किसी भी परीक्षा में तो उत्तर प्रदेश का जो करंट अफेयर है ये आपके लिए मस्ट है। इसी के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर जो आप लोगों के लिए लेके आए हैं हम डेली बेसिस पर उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर, कुछ भी यहाँ से छूटना ही नहीं है। सो आप लोग इस प्लेलिस्ट को ज़रूर फॉलो करिए, इस सीरीज़ को ज़रूर फॉलो करिए, जहाँ पर आपको डेली बेसिस पर उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर देखने को मिलेगा। अभी आपके समीक्षा अधिकारी के पेपर में अच्छा खासा समय है, नोटिफिकेशन भी अभी तक नहीं आया है। दैट मीन्स मान के चलिए चार पाँच महीने के आसपास तो आपके पास हैं। सो आपको अभी से ये हमारी जो पूरी प्लेलिस्ट है इसको फॉलो करना चाहिए। डेली बेसिस पर आपको ये करंट अफेयर मिलता रहेगा, इसको ज़रूर देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी जो आपका यूपी पीसीएस का एग्जाम्स होना है उसमें भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है उत्तर प्रदेश का करंट अफेयर, तो ज़रूर इसको देखिए। चलिए अब यहाँ पर स्टार्ट करते हैं अपना आठ फरवरी का करंट अफेयर। उत्तर प्रदेश की गवर्नमेंट जो है उसने साइन कराया एक MOU, memorandum of understanding for quantum computing data centre in India. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब किसके साथ ये एमओयू साइन करा गया है और क्या कुछ है, आइए इसको समझते हैं। देखिए हिंदी और अंग्रेजी का बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, हिंदी होगी तो अंग्रेजी में बताएँगे और अंग्रेजी होगी तो हिंदी में बताएँगे। ठीक है, सबसे पहले ये खबर देख लेते हैं कि Uttar Pradesh government sign a MOU with Innogress. इसका नाम आपको याद रखना है किसके साथ करा गया है, Innogress for setting up India's first quantum computing data centre. आप समझ रहे हैं अपने आप में कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये न्यूज़ है। पहली बात तो यूपी का करंट अफेयर, दूसरी बात हिंदुस्तान में पहली बार ऐसा हुआ है। इसका मतलब है ये आपको एग्जाम में देखने को हंड्रेड परसेंट मिलेगा। तो आपको यहाँ पर जो याद रखना है, क्या याद रखना है कि कौन सी कंपनी के साथ में या किसके साथ में, किस ऑर्गेनाइजेशन के साथ में ये एमओयू साइन करा गया है, तो ये है आपका इनोग्रेस। दूसरा, इंडिया में पहली बार क्वांटम कंप्यूटिंग डेटा सेंटर के लिए इस तरीके का एक सेटअप के लिए एमओयू साइन करा गया है। इसके बाद आगे देखें तो आई क्यू डी एस यानी कि Indraprastha quantum data centre at Greater Noida Uttar Pradesh proposed in joint venture with Gentech UK. ठीक है, यूनाइटेड किंगडम का है ये, जिसके साथ में इसको साइन करा गया है। UP government attracted many data centre projects particularly in Noida, Greater Noida area, but this is the first time a new data center is proposed on innovative quantum computing technology. That means कि हम ओवरऑल पिक्चर की बात करें तो यहाँ पर हिंदुस्तान में पहली बार ऐसा हुआ है कि क्वांटम कंप्यूटिंग टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में पहली बार कुछ ऐसा करा गया है उत्तर प्रदेश के द्वारा, हिंदुस्तान में ये पहली बार हुआ है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आपको इसके बारे में याद रखनी है। चलिए आगे मूव ऑन करते हैं। अगली ये खबर आपकी स्क्रीन पर है, इसमें बात करा गया है कि कानपुर में सोलर प्लांट स्थापित करने के लिए S J V N L ने उत्तर प्रदेश सरकार से एमओयू साइन करा है। अब ये जो है आपका सतलुज जल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड यानी कि S J V N L, इसने किसके साथ में, उत्तर प्रदेश के साथ में कानपुर में सोलर प्लांट को स्थापित करने के लिए एक एमओयू पर साइन करा है। और ये जो है आपका सतलुज जल विद्युत जल विद्युत वितरण निगम लिमिटेड, ये कैसी है, एक नवरत्न कंपनी है। तो इसके बारे में ये ज़रूर याद रखिएगा, एग्जाम में हो सकता है आपसे इस तरीके से ना पूछे कि उत्तर प्रदेश के किस जिले में सोलर प्लांट स्थापित करने के लिए एक एमओयू पर साइन करा गया उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट और S J V N L के बीच में। आपसे ये पूछा जा सकता है कि ये किस तरीके की कंपनी है, महारत्न कंपनी है, मिनी रत्न है या फिर नवरत्न है। तो याद रखिएगा नवरत्न कंपनी है। चलिए नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। अगला यहाँ पर है Russia China Pakistan to take part in SCO auditors meet in Lucknow. आपसे सिंपल सा क्वेश्चन जो एग्जाम में आएगा वो ये आएगा कि ये जो एससीओ ऑडिटर्स मीट हुई उत्तर प्रदेश में कहाँ पर हुई, नोएडा में, गाजियाबाद में, कानपुर में या फिर लखनऊ में। तो आपको याद रखना है कि लखनऊ में, ठीक है। इसमें रशिया, चाइना, पाकिस्तान इस सबने इसके अंदर पार्ट लिया है। तो आगे इसमें न्यूज़ देख लेते हैं एक बार। तो देखिए इसमें लिखा हुआ है कि Russia, China, Pakistan will be among eight participating at the Shanghai Cooperation Organisation Federal Auditors meeting beginning on February 6 at Lucknow. That means it has already been placed. So Lucknow में ये हुई है और इसमें रशिया, चाइना, पाकिस्तान इस सबने पार्टिसिपेट करा है। आपको सिंपली यही याद रखना है कि लखनऊ में ये हुई है, ठीक है। India's 2023 theme is towards a secure SCO, ठीक है। अब यहाँ पर the concept of secure stands for, यहाँ पर एस जो है किसके लिए स्टैंड कर रहा है, सिक्योरिटी फॉर सिटीजन्स। ई जो है वो इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, सी की बात करें तो कनेक्टिविटी के लिए इन द रीजन, यू की बात करें तो यूनिटी के लिए, आर की बात करें तो it is related to sovereignty and integrity, and E की बात करें इसमें तो E stands for environmental protection, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें बेसिकली इसमें पूरे आर्टिकल में आपको जो याद रखना है वो ये याद रखना है कि ऑडिटर्स मीट जो है एससीओ की ये कहाँ पर हुई, लखनऊ में। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल की बात करें, यहाँ पर दिया हुआ Uttar Pradesh to join hands with Denmark for eco friendly ethanol production. तो ये जो आप हेडिंग देख रहे हैं, बस हेडिंग हेडिंग याद रखिए, क्वेश्चन आपको यहीं से मिलेगा। उत्तर प्रदेश ने, उत्तर प्रदेश की सरकार ने डेनमार्क के साथ में इको फ्रेंडली एथेनॉल प्रोडक्शन के लिए, उत्पाद के लिए यहाँ पर हाथ मिलाए हैं, समझौता किया है। So the Uttar Pradesh government is in talks with the Danish government to adopt new technology for producing ethanol and methanol from agriculture waste. ठीक है, एग्रीकल्चर वेस्ट यानी कि कृषि जो अपशिष्ट है उससे जो है एथेनॉल और मेथनॉल के प्रोडक्शन के लिए डेनमार्क की जो गवर्नमेंट है उसके साथ यहाँ पर समझौता किया गया है।
अब इसके आगे कुछ खास यहाँ पर नहीं है, ठीक है, इसको आप एज इट इज़ स्किप कर सकते हैं। बेसिकली आपको इतना ही याद रखना है कि डेनमार्क के साथ में ये समझौता किया गया है। सो, इसी के साथ आज का हमारा ये जो पूरा uttar pradesh current affairs का सेशन था यहाँ पर एंड हो रहा है। आपको ये कैसा लगा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। कोई भी आपका फीडबैक हो, कुछ भी आप बोलना चाहते हो, कुछ भी आपका सजेशन हो, comment section is for you. Please वहाँ पर अपना जो अधिकार है उसको इस्तेमाल करिए और कोई भी बात है, कुछ आप मुझसे कहना चाहते हैं वहाँ पर आप मुझसे बता सकते हैं। इसी के साथ इस वाले सेशन को यहाँ पर एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much, have a nice day, bye bye.